डॉक्टर बत्रास मल्टी स्पेशिलिटी होमोपेथी क्लीनिक्स अब आपके शहर कांगडा में नारागर नगर परिशत के वाड नमबर 6 के पूर्व पार्षद महेश गौतम ने एक महिला पर हाई कोट के आदेशों के विरुद जाकर मिली भगत कर जमीन बेचने का रोप लगाया है महेश गौतम ने बताया कि हाल ही में एक महिला द्वारा जूटे ही माचली दस्ता वेजों के अधार पर जमीन खरीदने का मामला सामने आया था जिस पर हाई कोट ने महिला द्वारा जूठे दस्तावेजों के अधार पर खरीदी गई सबी जमीनों को जब्त कर कारेवाही शुरू की हुई है मगर इसे बीच उक्तम महिला ने बदी तहसील के अंदर अधिकारियों की मिली भगत से जब्त हुई जमीनों में से कृष्ण पूरा में स्थीत जमीन को आगे बेच दिया जिसकी हाल ही में अधिकारियों ने रिजिस्टी तक करवा दी गई है महेश गौतम ने डीजी सोलनवर्स सरकार से अपील की है कि मिला के खिलाफ सक्त से सक्त कारवाही की जए एसे हमारे नालगत अरिय में बहुत से केस है जो लोग क्या करते हैं नो नहींगा रिएं बुज या खरीड रहे हैं या कुछोगों के नाम खरीड देब बेनामी शोनले कल देते हैं तो हम सरकार से अगरा करते हैं कि चिकने भी लोग हैं उनके ओपर कारवाई की जाए और जैसे अभी पिर्षे रिसेंटली पांचे मीने पहले एक दो मीने पहले के साधारी ती ती वो और लेडी उसकी गोर्ड मेंने रिक्वार कर ली थी जमीन तो उसने फिर भी उसके बाद के बेज़ दी शरकार को लाकण देख़े कर चुन्न लगाया कि नाखरे क्रोर पर this gonna तो हम सरकार से दीशी मोदे से मैं पुजाइश करने इनकी तृट कारभा की जाए और इंकॉरे की जाए तो उससे किस तरह की कारभाई होगी कि जो माईला थी उस नौन इमाचली होने के बावजुद भी इसको ना पीचा जाए उसको दिकरेंट किया जाए अभी जो केस आपने बताया है यह मेरी नौलज में आप ही ने लाया है तो फाइल जैसे ही आती है उसके बाद हम देखते है एक्जैक्ली क्या इसमें वोईलेशन्स होई है और रूल के सापसे इसमें करवाई की जाएगी अगर रूल इसमें क्लियर नहीं होगा था हम गवर्मेंट से उनका मारदशन इसमें प्राप्त करेंगे उजवल हिमाचुल के लिए नारागड से सुरेंद्र सिंग सोनी बुडमल जुएलर्स पालंपूर भरोसा उम्र भरका